Good morning student. Ninth class में कबीरदास जी के शब्द पद। क्या कहते हैं कबीरदास जी? मोको कहाँ ढूंढे रे बंदे, मैं तो तेरे पास में, ना मैं देवल, ना मैं मस्जिद, ना काबे कैलाश में। ना तो कोने क्रिया कर्म में, नहीं योग बैराग में, खोजी होई तो तुरते मिलियो पल भर की तलाश में। कहे कबीर सुनो भाई साधु, सब सांसों की सांस में। क्या कहते हैं कबीरदास जी? मोको कहाँ ढूंढे रे बंदे, मैं तो तेरे पास में। तुम मुझे कहाँ कहाँ ढूंढ रहे हो? मोको मतलब मुझे। कहाँ ढूंढ रहे हो बंदे? बंदे किसके लिए कहा गया? मनुष्य के लिए कहा गया है। मोको कहाँ ढूंढे रे बंदे, मैं तो तेरे पास में। मैं तो हमेशा ही तेरे पास रहता हूँ, तुम मुझे कहाँ ढूंढ रहे हो? ना मैं देवल, ना मैं मस्जिद, ना काबे कैलाश में। ना मैं देवल देवल का मतलब मंदिर में हूँ, ना मैं मस्जिद में हूँ, ना काबे कैलाश में हूँ। काबा क्या है? मुसलमानों का तीर्थ स्थान है। कैलाश क्या है? कैलाश हमारा यो शिव जी का स्थान है। तो इसके लिए कहा गया, मोको का ढूंढे रे बंदे, मैं तो तेरे पास में, ना मैं देवल, ना मैं मस्जिद, ना काबे कैलाश में। मुझे तुम कहाँ कहाँ ढूंढ रहे हो? मैं तो सदैव ही तुम्हारे पास हूँ। ना मैं देवल, ना मैं मस्जिद, ना मैं किसी मंदिर में हूँ, ना किसी मस्जिद में हूँ, ना काबे कैलाश में। ना तो कौन, ना तो कौने क्रिया कर्म में, नहीं योग बैराग में, ना ही मैं किसी क्रिया कर्म में हूँ। जो हम लोग सांसारिक क्रियाएँ करते हैं उनके लिए कहा गया है, नहीं योग बैराग में, ना ही मैं किसी वैराग में हूँ। खोजी होए तो तुरते मिलियो पल भर की तलाश में। अगर आप मुझे मन से याद करोगे तो मैं सदैव आपको तुरंत ही मिल जाऊँगा। खोजी होए तो तुरते मिलियो, अगर आप सच्चे मन से मुझे पुकारते हैं तो मैं आपको पल भर की तलाश में, कुछ ही क्षणों में मैं आपके पास हूँ। कहे कबीर सुनो भाई साधु सब सांसों की सांस में। कबीरदास जी कहते हैं, कहे कबीर सुनो भाई साधु सब सांसों की सांस में। मैं हर व्यक्ति की सांस में वास करता हूँ, मैं हर व्यक्ति की हर सांस में विराजमान रहता हूँ। मुझे कहीं भी ढूँढने की आवश्यकता नहीं है। मैं सदैव ही आपके साथ हमेशा आपकी सांसों के रूप में रहता हूँ। आप मुझे कहाँ ढूंढते फिर रहे हो? मैं कोई क्रियाकर्म में नहीं हूँ कि आप कोई क्रियाकर्म करिए, ऐसी पूजा पाठ कीजिए या योग बैराग कीजिए तभी आपको ईश्वर की प्राप्ति होगी। ईश्वर तो सदैव हमारे मन में ही वास करते हैं। किस रूप में? हमारी सांसों के रूप में, जिससे कि मनुष्य चलता फिरता रहता है। वही एक सच्चा प्रूफ है कि जिससे पता चलता है कि ईश्वर हमारे अंदर वास करते हैं। हम उनको कहाँ कहाँ ढूंढते फिरते हैं, कभी मंदिरों में, कभी मस्जिदों में, लेकिन ईश्वर तो सदैव हमारे मन में ही रहते हैं।
इसलिए कहा गया है कि आप सच्चे मन से अच्छे इंसान बनिए और अच्छे इंसान बनकर सच्चे मन से कहीं भी बैठ के ईश्वर की प्रार्थना कीजिए, ईश्वर सदैव आपकी प्रार्थना को सुनते हैं। इस फ़र्स्ट चैप्टर के आप लोगों को नाइन्थ क्लास क्लास फ़र्स्ट काव्य खंड का फ़र्स्ट चैप्टर है, उसकी सभी व्याख्याएँ आप सभी बच्चों को लिखनी है फेयर कॉपी में। आप एक कॉपी बनाएँगे, क्षितिज की कॉपी बनाएँगे, जिसमें दो पार्ट कर लेंगे, गद्य खंड का और काव्य खंड का। तो एक जो आप उसका एक ही कॉपी में दो पार्ट हो जाएँगे तो एक पार्ट में आप लोग काव्य खंड करेंगे, जिसमें फ़र्स्ट चैप्टर की पूरी व्याख्याएँ लिखेंगे और नोट्स मुझे चेक कराएँगे।